नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Wealthy Wisdom में। आज इस वीडियो की शुरुआत एक कहानी के साथ करते हैं, जहां पर अजय और विजय नाम के दो दोस्त इस बात को डिसाइड करते हैं कि आज से वो अपनी सेविंग्स को Invest करना स्टार्ट करेंगे और इसके चलते इन दोनों ने ये रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया कि इनके लिए बेस्ट इन्वेस्टिंग ऑप्शन क्या होगा। पूरी रिसर्च करने के बाद अजय और विजय ने इस बात को डिसाइड किया कि ये अपनी सेविंग्स को या तो म्यूचुअल फंड्स या इंडिविजुअल स्टॉक्स में Invest करेंगे। उनके इस डिसीजन के पीछे ये रीजन था कि किसी भी और मार्केट इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्टमेंट के कंपैरिजन में उनको यहाँ पर ज्यादा रिटर्न्स मिलेंगे। अब जैसे कि हम सभी को पता है कि स्टॉक और म्यूचुअल फंड मार्केट का पार्ट है और मार्केट में Invest करने के दो तरीके होते हैं, SIP और lumpsum. तो अजय और विजय इस बात को लेकर दोबारा कंफ्यूज हो गए कि उन्हें SIP मोड में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या फिर lumpsum मोड में। फाइनली दोनों ने ये डिसीजन लिया कि इनमें से एक SIP मोड में इन्वेस्टमेंट करेगा, वहीं दूसरा lumpsum मोड में इन्वेस्टमेंट करेगा। अब देखिए, मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर ये है कि यहाँ पर अजय को ज्यादा रिटर्न्स मिलेंगे या फिर विजय को। अजय ने यहाँ पर SIP मोड से Invest करने का फैसला लिया है, वहीं विजय ने यहाँ पर lumpsum मोड में इन्वेस्टमेंट करने का डिसीजन लिया है। अब देखिए, आप में से बहुत से लोगों ने काफी आसानी से इसका आंसर दे दिया होगा, लेकिन आप लोगों ने ये नहीं सोचा होगा कि किसी भी इन्वेस्टमेंट में रिटर्न्स जनरेट करने के पीछे कई फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि टाइम पीरियड, रिस्क एपिटाइट और ऐसे ही बहुत सारे फैक्टर्स के परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन करने के बाद इस बारे में पता लगाया जा सकता है कि इन इन्वेस्टमेंट में से ज्यादा रिटर्न्स कौन जनरेट करके देगा। तो अगर आपका आंसर अजय या विजय है तो आपका आंसर अभी भी गलत है, क्योंकि आपने बहुत सारे फैक्टर्स को कंसिडरेशन में नहीं लिया है। तो यही है आज का हमारा सिंपल पर बहुत ही important topic, SIP versus lumpsum, जो आपके इन्वेस्टमेंट पर अच्छा खासा इंपैक्ट डाल सकता है। और अगर आप इसके बारे में अच्छे से समझ जाते हो तो आप अपनी इन्वेस्टमेंट के पोटेंशियल को एक डिफरेंट लेवल पे लेकर जा सकते हो। अब देखिए, शुरुआत करते हैं SIP के साथ। SIP का मतलब होता है सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। अब जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट काफी सिस्टमैटिक है, तो इस तरीके की इन्वेस्टमेंट में आप अपने पैसे को वीकली, मंथली या क्वार्टरली बेसिस पर किसी स्टॉक या म्यूचुअल फंड में Invest करते हो। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि आपने एक सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान यानी SIP स्टार्ट किया है, जिसमें आपको हर महीने पांच हजार रुपए डालने हैं। तो इसके बाद हर महीने पांच हजार रुपए ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट से डिडक्ट हो जाएंगे और ये हर महीने तब तक डिडक्ट होते रहेंगे जितने टाइम पीरियड के लिए आपने SIP कराई है। और इस तरीके से आप रेगुलर इंटरवल पर अपने पैसों को Invest कर सकते हो। वहीं अगर lumpsum की बात करें तो ये SIP के बिल्कुल ऑपोजिट है। यहाँ पर आप एक साथ एक बहुत बड़ी कैपिटल को किसी स्टॉक या म्यूचुअल फंड में Invest कर सकते हो और इस टाइप की इन्वेस्टमेंट को वन टाइम इन्वेस्टमेंट भी कहा जाता है। यहाँ तक तो आप SIP और lumpsum के बीच का मेजर डिफरेंस समझ चुके होंगे। अब हम कुछ पास सिचुएशन को कंपेयर करेंगे और उससे ये जानने की कोशिश करेंगे कि अजय और विजय इन दोनों में से ज्यादा रिटर्न कौन कमा सकता है। अब देखिए, यहाँ पर हम तीन सिनेरियोज को रखेंगे जहां पर अजय ने SIP के हिसाब से Invest किया है, वहीं विजय ने lumpsum मोड से Invest किया है। अब पहली सिचुएशन में हम ये अज्यूम करेंगे कि अजय ने 2014 के स्टार्टिंग में तीन साल के टाइम पीरियड के लिए पांच हजार रुपए की क्वार्टरली SIP स्टार्ट की थी, जिसमें उन्होंने रिलायंस के स्टॉक में Invest करने का डिसीजन लिया, जिसका सीधा सा ये मतलब है कि हर तीसरे महीने में उन्होंने रिलायंस के स्टॉक्स में पांच हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट किया। वहीं अगर दूसरी तरफ विजय की बात करें तो विजय ने एक साथ साठ हजार रुपए का lumpsum investment करा। तो अगर ओवरऑल कैलकुलेशन की जाए तो अजय और विजय इन दोनों ने ही साठ हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट एक सेम स्टॉक में किया है। यहाँ पर सिर्फ फर्क इतना है कि अजय ने SIP में इन्वेस्टमेंट की है, वहीं विजय ने lumpsum investment किया है। अब देखिए, वैसे जनरली स्टॉक्स के प्राइस की बात की जाए तो स्टॉक्स का प्राइस होल नंबर में नहीं होता है, यहाँ पर डेसिमल्स भी होते हैं, लेकिन हमारी कैलकुलेशन को इजी करने के लिए यहाँ पर हम इसे राउंड ऑफ अज्यूम करेंगे ताकि जो ओवरऑल कैपिटल इन दोनों ने Invest की है उसके ऊपर हम सिंपल कैलकुलेशन कर सकें। तो चलिए फर्स्ट केस में चलते हैं जहां पर अजय ने SIP investment की है, वहीं विजय ने lumpsum investment की है। तो शुरुआत करते हैं विजय के साथ। तो विजय ने जिस टाइम पर स्टॉक्स को उठाया था तो वहां पर उसकी क्लोजिंग प्राइस चार सौ चालीस रुपए के पास की थी, लेकिन तीन साल बाद इकतीस दिसंबर 2016 को स्टॉक की क्लोजिंग प्राइस फाइव रुपीज थी, जिसका यह मतलब है कि विजय को अपनी इन्वेस्टेड कैपिटल के ऊपर थर्टीन थाउजेंड नाइनटी रुपीज का गेन मिला है। और अगर इसे रिटर्न्स वाइज कैलकुलेट करें तो विजय को 21.81% के रिटर्न्स मिले हैं। अब देखिए, जैसे कि हमने आपको पहले बताया है कि अजय ने क्वार्टरली SIP की है, तो यहाँ पर वो हर तीसरे महीने में इन्वेस्टमेंट करेगा। तो अजय की पहली SIP में स्टॉक का प्राइस फोर हंड्रेड फोर्टी रुपीज था। वहीं सेकंड SIP की बात करें तो उस टाइम पर स्टॉक का प्राइस फोर हंड्रेड फोर्टी सिक्स रुपीज था। थर्ड SIP की बात करें तो उस टाइम पर स्टॉक का प्राइस 550, फोर्थ SIP में 459, फिफ्थ SIP में 439, सिक्स्थ SIP में 414, सेवंथ SIP में 497, एट्थ SIP में 428, नाइन्थ SIP में 502, टेंथ SIP में 512 और जैसे ही ट्वेल्थ SIP आता है तो यहाँ पर इसका क्लोजिंग स्टॉक प्राइस होता है 540। अगर इसका एवरेज एनएवी यानी नेट एसेट वैल्यू निकाली जाए तो ये 471 है। अब अगर गेन्स की बात की जाए तो अजय को अपनी इन्वेस्टेड कैपिटल के ऊपर 8280 रुपीस का गेन हुआ है। और अगर रिटर्न्स परसेंटेज की बात करें तो अजय को अपनी इन्वेस्टमेंट के ऊपर 13.8% का रिटर्न्स मिला है। अब इस सिचुएशन में आप चार्ट में देख सकते हो कि विजय ने 1 जनवरी 2014 को जब lumpsum investment की थी तो उस टाइम पर स्टॉक का प्राइस चार सौ चालीस रुपए था। अब क्योंकि विजय ने lumpsum investment की है तो यहाँ पर नेट एसेट वैल्यू चार सौ चालीस रुपए हो जाएगी। वहीं अगर इसका कंपैरिजन अजय के साथ किया जाए तो अजय ने SIP मोड ऑफ इन्वेस्टमेंट को सिलेक्ट किया था, जहां पर वो क्वार्टरली पांच हजार रुपए Invest कर रहा था। और आप चार्ट में देख सकते हो कि हर क्वार्टर में नेट एसेट वैल्यू चेंज होती जा रही है, जिसके चलते आखिरी में इन सभी एनएवी का एक एवरेज निकालना पड़ा है और ये एवरेज एनएवी 471 है। अब देखिए 2014 के बाद से इस स्टॉक ने एक ओवरऑल अपमूव दिया है, जिसकी वजह से हमें यहाँ पर SIP एवरेजिंग का कोई भी फायदा नहीं मिला है, जिसकी वजह से अजय के रिटर्न्स 13.8 है। वहीं अगर विजय के रिटर्न्स की बात की जाए तो ये 21.8% है। तो इस पहले सिनेरियो में हमें lumpsum investment ने SIP के कंपैरिजन में ज्यादा रिटर्न्स दिए हैं। चलिए अब दूसरे सिनेरियो को अज्यूम कर लेते हैं, जहां पर विजय ने 2015 की स्टार्टिंग से ही टाटा मोटर्स में पर मंथ टेन थाउजेंड रुपए की SIP को स्टार्ट कर दिया है और ये SIP चार सालों के लिए है। अब अगर चार सालों को मंथ्स में कन्वर्ट करें तो ये 48 मंथ्स हो जाते हैं, जिसका ये मतलब है कि विजय ने ओवरऑल four lakh eighty thousand rupees की इन्वेस्टमेंट की है। और अगर इसका कंपैरिजन अजय के साथ किया जाए तो अजय ने ओवरऑल चार लाख अस्सी हजार रुपए की lumpsum investment की है, जिसका ये मतलब है कि विजय की इन्वेस्टमेंट और अजय की इन्वेस्टमेंट सेम है, लेकिन विजय की investment SIP की है और अजय की investment lumpsum की है। तो 1 जनवरी 2015 को टाटा मोटर के पर शेयर की कीमत four hundred ninety three rupees पर शेयर थी। तो चलिए एक बार फिर से इस चार्ट को देखते हैं और जानते हैं कि इस बार कौन ज्यादा रिटर्न्स को जनरेट कर पाएगा। तो शुरुआत करते हैं अजय के साथ। तो अजय ने फोर लाख एटी थाउजेंड रुपीज की lumpsum investment की है और चार साल के बाद 31 दिसंबर 2018 को जो क्लोजिंग एनएवी है ये 175 का है। तो आप अपने टेबल में देख सकते हो कि इस बार अजय को अपनी इन्वेस्टमेंट के ऊपर लॉस हुआ है। अब क्योंकि इस टाइम पीरियड में टाटा मोटर्स में एक डाउनफॉल देखने को मिला था, तो आप रिजल्ट देख सकते हो कि ओवरऑल इस बार अजय के रिटर्न्स minus sixty four point five zero percent थे। वहीं अगर विजय के रिटर्न्स की बात करें तो इसके रिटर्न्स इस बार माइनस फिफ्टी सेवन परसेंट थे। मतलब अजय और विजय इन दोनों में से किसी को भी इस बार प्रॉफिट नहीं हुआ है। लेकिन आपने एक चीज यहां पर नोटिस जरूर की होगी कि विजय का जो लॉस है वो अजय के कंपैरिजन में थोड़ा कम है और इसके पीछे का मेन रीजन है SIP एवरेजिंग, जिसका ये मतलब है कि विजय अपनी इन्वेस्टमेंट को SIP की फॉर्म में हर महीने दे रहा था, वहीं अजय ने lumpsum investment किया हुआ था। तो अगर हम कंपैरिजन के लिए एक बार टेबल को फिर से देखें तो अजय की जो टोटल इन्वेस्टमेंट थी वो थी फोर लाख एटी थाउजेंड और जब अजय ने इन्वेस्टमेंट की थी तो उस टाइम पर टाटा मोटर्स के पर शेयर की कीमत four hundred ninety three rupees पर शेयर थी। वहीं अगर क्लोजिंग एनएवी यानी नेट एसेट वैल्यू की बात की जाए तो 31 दिसंबर 2018 को ये one hundred seventy five rupees पर शेयर पर आ गई थी, जिसकी वजह से अजय को अपनी टोटल इन्वेस्टेड कैपिटल्स के ऊपर three lakh nine thousand six hundred fifteen rupees का लॉस हुआ है। और अगर अजय के रिटर्न्स की बात की जाए तो ये minus sixty four point five percent है। वहीं इसका कंपैरिजन अब चलिए विजय के साथ कर लेते हैं। तो विजय ने भी SIP मोड के through four lakh eighty thousand rupees की इन्वेस्टमेंट की थी और अगर इसके नेट एसेट वैल्यू की बात की जाए तो 48 SIP के बाद इसका नेट एसेट वैल्यू 410 का था। वहीं अगर विजय के क्लोजिंग नेट एसेट वैल्यू की बात करें तो ये भी 31 दिसंबर 2018 में सेम रहेगा, जो कि 175 रुपीस पर शेयर था। और अगर विजय के टोटल रिटर्न्स की बात करें तो इन्हें अपनी इन्वेस्टेड कैपिटल के ऊपर two lakh seventy five thousand one hundred twenty two rupees का लॉस हुआ है। और अगर विजय के रिटर्न्स की बात करें तो विजय के रिटर्न्स भी नेगेटिव में है, जो कि माइनस फिफ्टी सेवन परसेंट है। अब चलिए तीसरे सिनेरियो की तरफ चलते हैं और यहाँ पे मान लेते हैं कि अजय और विजय इन दोनों ने ही अपनी इन्वेस्टमेंट 2015 से स्टार्ट कर दी है और इस बार ये इन्वेस्टमेंट पीरियड आठ साल का है। अब इस केस में विजय ने चार लाख अस्सी हजार रुपए का lumpsum investment कर रखा है। वहीं अगर अजय की बात करें तो अजय ने SIP मोड ऑफ investment को चुना है और उसने अपनी मंथली SIP को रुपीज टेन थाउजेंड से घटाकर रुपीज फाइव थाउजेंड कर दिया है। तो अब आठ साल बाद क्या रिजल्ट होने वाला है, चलिए इसको देखते हैं। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जब विजय और अजय ने lumpsum और SIP investment की थी तो उस वक्त पर टाटा मोटर्स के पर शेयर की कीमत रुपीज four hundred थी। इसके बाद से टाटा मोटर के शेयर में गिरावट होना शुरू हो गई और 2020 कोरोना के वक्त पर इसके पर शेयर की कीमत रुपीज सिक्सटी सेवन हो गई। लेकिन विजय को टाटा मोटर के शेयर प्राइस की गिरावट का फायदा बिल्कुल भी नहीं हुआ, क्योंकि उसने यहाँ पर lumpsum investment की थी, जिसकी वजह से उसके पास अपनी इन्वेस्टमेंट को एडजस्ट करने का कोई भी चांस नहीं था। लेकिन अगर अजय की बात करें तो अजय ने SIP मोड ऑफ investment को चुना था, जिसकी वजह से उसे टाटा मोटर के शेयर प्राइस की गिरावट का फायदा हुआ। अब देखिए, क्योंकि अजय ने SIP investment की थी और टाटा मोटर के शेयर प्राइस में गिरावट आई थी, तो इसकी वजह से अजय का average buy price rupees three hundred thirty eight रहा। वहीं अगर विजय की बात करें तो विजय ने lumpsum investment की थी, जिसकी वजह से उसका एवरेज बाई प्राइस बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ और ये rupees four hundred ninety three rupees रहा। अगर आठ साल बाद हम अजय और विजय के रिटर्न्स को कैलकुलेट और कंपेयर करें तो अजय को two lakh seventy two thousand six hundred sixty two rupees का रिटर्न मिला। अगर इस रिटर्न को हम परसेंटेज वाइज देखें तो ये फिफ्टी सिक्स परसेंट था। वहीं अगर विजय के रिटर्न्स की बात करें तो विजय का रिटर्न सेवन पॉइंट फाइव परसेंट था और अगर विजय के रिटर्न्स को रुपीज में देखें तो ये थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज था। अब देखिए, इन तीनों सिनेरियोज को एनालाइज करने के बाद ये पता लगता है कि जहां पर आप अपनी इन्वेस्टमेंट को लेकर फुली श्योर हो और आपने अपनी इन्वेस्टमेंट तब की हो जब मार्केट अपने लो पर था, तो उस केस में lumpsum investment ज्यादा अच्छा है। लेकिन मार्केट की एक बहुत बड़ी सच्चाई ये भी है कि मार्केट को टाइम करना इतना भी आसान नहीं है और मार्केट में आने वाली कांस्टेंट फ्लक्चुएशंस की वजह से आपके रिटर्न्स अफेक्ट हो सकते हैं। तो इस केस में आपके लिए SIP investment ज्यादा अच्छा ऑप्शन होता है, क्योंकि ये आपको कॉस्ट एवरेजिंग करने का एक अच्छा मौका देता है। तो इन तीनों सिनेरियोज को एनालाइज करने के बाद हम ये कह सकते हैं कि SIP और lumpsum इन दोनों के ही अपने एडवांटेजेस और disadvantages हैं। अगर SIP के एडवांटेजेस की बात करें तो SIP में Invest करना काफी आसान है। अगर आप एक साथ एक बहुत बड़ी कैपिटल को Invest नहीं कर सकते हो तो उस केस में आप एक छोटे अमाउंट से स्टार्ट कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए पांच सौ रुपए, हजार रुपए या दो हजार रुपए। आप इन छोटे छोटे अमाउंट्स को Invest कर कर अपना एक बड़ा पोर्टफोलियो बना सकते हो। इसके अलावा SIP आपको रुपी कॉस्ट एवरेजिंग करने का एक मौका देता है। एग्जाम्पल के लिए अगर कभी किसी कंपनी के शेयर प्राइसेस गिर जाते हैं तो आप उस कंपनी के शेयर्स की एक अच्छी खासी क्वांटिटी को उठा सकते हो और जब मार्केट अप ट्रेंड में चल रहा हो तो आप उससे अच्छे खासे रिटर्न्स को जनरेट कर सकते हो। अब अगर SIP के डिसएडवांटेज की बात करें तो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ही इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है, जो कि है रुपी कॉस्ट एवरेजिंग। एग्जाम्पल के लिए अगर कोई स्टॉक बुलिश ट्रेंड में है और अगर फ्यूचर में जाकर भी इसके स्टॉक प्राइस में गिरावट नहीं आती है तो ऐसे में आपके लिए रुपी कॉस्ट एवरेजिंग करना आसान नहीं होगा, जो कि डायरेक्टली आपके रिटर्न्स को इंपैक्ट करेगा। वहीं अगर ऐसे केस में आपने lumpsum investment की होती तो आपको अच्छे खासे रिटर्न्स मिलते। तो चलिए अब SIP के एडवांटेजेस और disadvantages देखने के बाद lumpsum के एडवांटेजेस और disadvantages को भी देख लेते हैं। तो lumpsum investment का जो सबसे पहला एडवांटेज है वो है मोर मनी मोर रिटर्न्स। अब क्योंकि यहाँ पर हम एक बारी में एक बहुत बड़ा अमाउंट Invest कर रहे हैं तो हमें रिटर्न्स भी उसी के हिसाब से मिलेंगे। और जैसे कि हमने फर्स्ट सिनेरियो पे देखा था जहां पर मार्केट बुलिश ट्रेंड में था तो वहां पर हमें SIP के कंपैरिजन में lumpsum में ज्यादा रिटर्न्स मिले थे। तो अगर आपको मार्केट टाइम करना आता है और आपकी इन्वेस्टमेंट के बाद मार्केट अप ट्रेंड में चला जाता है तो इस केस में आपको lumpsum में अच्छे खासे रिटर्न्स जनरेट हो सकते हैं। वहीं अगर lumpsum के डिसएडवांटेज की बात करें तो lumpsum के केसेस में आप रुपी कॉस्ट एवरेजिंग नहीं कर सकते हो। हमने थर्ड सिनेरियो में देखा था कि विजय ने टाटा मोटर्स के शेयर में lumpsum investment की थी और बाद में टाटा मोटर के शेयर प्राइस में गिरावट आई थी और विजय शेयर प्राइसेस में इस गिरावट का फायदा नहीं उठा पाया क्योंकि उसने lumpsum investment की थी। वहीं अगर अजय की बात करें तो उस केस में अजय ने SIP investment की थी और जैसे ही टाटा मोटर्स के शेयर प्राइस में गिरावट आना शुरू हुई उसे उसका फायदा हुआ, जिसकी वजह से विजय का average buy price rupees four hundred ninety three रहा। वहीं अगर अजय के एवरेज बाई प्राइस की बात करें तो ये रुपीज थ्री हंड्रेड थर्टी एट रहा। और फाइनली इसका असर इन दोनों के रिटर्न्स में भी देखने को मिला, जहां पर अजय को two lakh seventy two thousand six hundred sixty two rupees का रिटर्न मिला, वहीं पर विजय को सेम इन्वेस्टेड कैपिटल पर रुपीज थर्टी सिक्स थाउजेंड का रिटर्न मिला। तो अब आप अपने फाइनेंशियल गोल, इन्वेस्टमेंट पीरियड और रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से डिसाइड कर सकते हो कि आपके लिए ज्यादा बेहतर क्या है, lumpsum investment या SIP investment. देखिए एट द एंड चाहे आप अपनी इन्वेस्टमेंट को lumpsum में करें या SIP में, अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट को अच्छी तरीके से समझते हो और इसके हिसाब से अपने डिसीजंस लेते हो तो लॉन्ग टर्म में आपको अपनी इन्वेस्टमेंट के ऊपर अच्छे खासे रिटर्न जरूर मिलेंगे। I hope आपको हमारी आज की इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। ऐसी और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें Wealthy Wisdom को। Till then good bye.